हेलो नमस्कार डियर इस्टूडेंट वेलकम टू सक्सिट केरियर आज की इस वीडियो में हम आप लोगों से बात करने वाले हैं डी एस एस एबी के रिक्रूप्मेंट दोजार एकिस का जो कि यहां पर फ्रेजशर एलिजिबल है और यहां पर जो सेलरी आपको मिलेगी 34800 प्लस ग्रेट पर ठीक है और अधर एलाउंस मिलेगा यहां पर फीमिल दोनों इलिजिबल है तो इस वीडियो को अंतक बने रहेगा सारी इंफर्मेशन में इस वीडियो में आपको देने वाला क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, फीस कितनी लगेगी, सेलेक्शन मेठ चैनल को मिलती रहें देख सकते हैं आप Official Notification DSSB यानि कि Delhi Subordinate Service Selection Board के तरफ से आया है जिसकी Official Website है यहाँ पर दिया गया है यह लिंक आपको description बाक्स मिल जाएगा यहाँ पर वेकेंसी की नोटी जो है advertisement number 02-21 है ठीक है जो date release किया गया है आपका application लिया जाएगा अधर कोई भी मेथड यदि आप भेज रहे हैं फारम को तो नहीं लिया जाएगा अब देखें अनलाइन होगा तो अनलाइन ओपनिंग डेट के आए तो 25-25-2021 से आपका फारम बनना स्टार्ट हो जाएगा और last date जो है closing date application का वो 24-6-2021 तक रहेगा यानि कि 24 जुम 2021 तक आपको अनलाइन फारम भल लेना है देखें यहाँ पर समसे पहले आप देख सकते हैं यह serial number उसके बाद post code नेम आप दी पोस्ट उसके बाद name आप डिपार्टमेंट उसके बाद group और grade पेज़ के ल प्लस यहाँ पर टोटल वेकेंसी आप देख सकते हैं कितना आया होगा है यहाँ पर देख सकते हैं जो post code TGT हिंदी मेल के लिए और TGT मेल के लिए हिंदी के तो पोस्ट कोड दोनों का अलग अलग है 3321 और 3421 यहाँ पर टोटल जो post आया हुआ है वो 551 हिंदी फिमेल के लिए और 556 TGT हिंदी मेल के लिए इससी तरह आप दे सकते हैं टीसे नंबर शेर्य नंबर पर TGT यानि कि ट्रेंड ग्रेज़्ूेट् टीचर जोगी नेचरल साइंस मेलके लिए यहाँ पर 1040 पोष्ट आया हुआ है यहाँ पर TGT नेचरल साइनस फिमेल के लिए जो Anne सो चोगशर्विस पोष्ट आया हुआ हुआ है उसी परकार TGT मे के लिए 479 और TGT Social Science female के लिए 662 पोस्ट आया हुए उसके अलावा TGT बंगाली male के लिए यहां पर पोस्ट देख सकते हैं एक आया हुए और Assistant टीचर जो की प्राइमेरी टीचर के लाते हैं 434 पोस्ट आया हुए Assistant टीचर नर्सरी के लिए यहां पर 74 पोस्ट आया हुए जुनियर असिस्टेंट एल्डिसी के लिए 278 पोस्ट आया हुए है counselor के लिए यहाँ पे total 50 post आया हुगा है head clerk के लिए 12 post और assistant teacher primary के लिए 120 post और पटवारी के लिए यहाँ पे 20 post आया हुगा है यहाँ पर सभी लोग eligible है आल इंडिया eligible है तो आपको कैसे farm को भनना होगा तो देखी हैं यहाँ पर पर जाकर आपको अनलाइन वे फार्म को क्या करना है सम्मिट करना है कब तक 24 जून 2021 से पहले पहले मीड़नाइट में समय दिया हुआ है लिंक एक्टवेट कब हो जाएगा तो 25 तारिक से एक्टवेट हो जाएगा अब देखिए यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट नंबर 02-21 इसके बारा में दिया गया है जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं TGT यानि की ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर हिंदी फीमेल के लिए यहाँ पर इसे सियल क्वालिफिकेशन जो आपका होना चाहिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन वह बिये ओनर इन वन आफ मॉडर्ण इंडियान लीग कंसर्ण आर बिये विथ एमाईयल कंसर्ण वन आप दी इलेक्टिव सब्जेक्ट होना चाहिए दूसरा जो दिया है इसके अलावा आप यह आपके पास हैं क्वालिफिकेशन तो आप फाराम को भर सकते हैं उनके अलावा यदि आपके पास यह नहीं है तो आपके पास डिग्री इन एमाईयल कंसर्ण किसी भी रिकोगनाइज उनिवर्सिटी से 45 परसेंट मारक है तो आप इसके लिए इलिजवल है अथवा यह भी नहीं है तो आप फार एपॉइंट्मेंट एज हिंदी टीचर शाहित्य रतन आप हिंदी साहित्य सम्मेलन भी आप से लेकर चैनृशन एगा ठीक है और यहां पर देख सकते हैं यहां पर मैल कि लिए हिंदी मेल के लिए तो चैन्थी स्ंवाओ मेवन इंडियन लीग उसके बाद इक्विवेलेंट डिग्री एमायल कंसर्ण्स है या आपके पास साहित्य रसन हिंदी साहित्य सम्मेलन प्रयाग से 45% मार्क है तो आप इलीजिबल है तो यह TGT के लिए इलीजिबिल्टी थी सभी TGT के लिए यह होना चाहिए देखें यहाँ पर TGT नेचूरल साइंस मेल के लिए जो यहाँ पर क्वालिफिकेशन दिया हुए बैचलर डिग्री होनर्स पास 45% मार्क होना चाहिए आपके पास सब्जेक्ट में होना चाहिए इंगलिस मैटमेटिक नेचूरल फीजिक्स या सोशल साइंस में कोई एक होना चाहिए उसके पनcendo मेल सब्जेक्ट टिधी नेचूरल साइंस का जो है अधिक है तो एज रिलेक्सेशन भी आपको मिलेंगे केटेग्री वाइज यहां पर आप देख सकते हैं ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर नेच्चुरल साइंस फीमेल के लिए तो सेम ऊपर जो नेच्चुरल साइंस मेल का था वही यहां पर भी क्वालिफीकेशन भागा फीजिक्स साइंस है या शायल भी फीजिक्स कमेश्टी बायोजी बोटनी जूलोजी सोसल साइंस में आपको कोई एक सब्जेक्ट जैसे कि हिस्ट्री पॉल्टिक साइंस एकोनोमिक बिजनेस इस्टडी सोसलोजी या जियोग्राफी और साइकोलोजी होना चाहिए ठीक है और आप आगे देख सकते हैं आगे यहां पे जो वाकेंसि आई हैं यह भी TGT मै्ट्स के लिए फीम मेल के लिए तो सेम उपर वाला जो क्वालिफीकासन था मेल के लिए वही है उसके सकते हैं इसके सब्सक्राइब कर 영상 को यहां भी डिजिक्ट्la स्टोची जुलोजी या सोसल ताइंस में स्टीप पॉलिटिकल एकोनुमिक बिजनेस टॉड़ी सोसुलोजी जियोगराफी साइकोलोजी एं तो आप इस पॉस्ट के लिए उसके पाद अगला जो है यहाँ पॉसल ताइंस फीमल के लिए जो कि 45% मार्क होना चाहिए ठीक है या आपके पास equivalent ओरियेंट डिग्री होना चाहिए जो कि M.I.L. concern रिकोगिनो युनिवर्सिटी से 45% मार्क होना चाहिए तो भी आप इलिजिबल है इस पोस्ट के लिए अगला आप देख सकते असिस्टेंट टीचर के लिए जो कि पोस्ट हिंडी इन सेकेंडरी लेवल यानि कि आपका जो क्लास 12 में हिंदी लेवल पास होना चाहिए तो आप असिस्टेंट टीचर नरसरी के लिए इलिजिबल है उसके अलावा यहां पर ग्रेट पे आप देख सकते हैं ब्याली सो ग्रेट पे प्लस 34,800 रुपे उसके अलावा कार्पोरेशन के लिए जो यहां पर एजुकेस्ट क्वालिफीकेशन चाहिए मैट्रीकूलेशन या सेकेंडरी स्कूल एक्जाम किसी भी उनिवर्सिटी से होना चाहिए और आपके पास 35 वर्ड पर मिनट और 30 वर्ड पर मिनट हिंदी में टाइपिंग होना चाहिए 35 पोस्ट कोड 44 के लिए देख सकते हैं यहां पर इसकी इलिजिबिल्टी क्वालिफीकेटन बैचलर डिग्री होना चाहिए या पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा कांसलिंग साईकोलोजी से होना चाहिए तो आप इलिजिबल हैं कांसलर के पोस्ट के लिए उसके बास एसि इसके equivalent 45% मार्क होना चाहिए है तू यहां पर देख सकते हैं बैचलर डिग्री है आपके पास कोई भी बैचलर डिग्री और इसके अलावा आपके पास एक्सप्रियेंस समें नील है यहां पर आपको अनलाइनी मार्धियम से अनलाइनी अप्रिकेशन बढ़ना है नो अधर मोड आप एक्सेप्टेड याद रखिएगा आपको अनलाइन यह वाली वेब्साइट यानि की www.dssbonline.nic.in जिसका लिंक डिस्क्रिप्टेड में आपको दे दूँगा यहां पर एक्जामिनेशन फीस की बात करें तो सौर रुपे लगने वाला है जो की जनरल और और OBC को लगेगा उसके इलावा आप यदि PWD एक सर्विसमें एस्टी एस्टी से हैं तो आपको एक रुपे भी फीस नहीं प्रेक करने होंगे मोड आप सेलेक्शन आपका वॉन टियर या टू टियर एक्जाम के माधियम से होगा चलिए वॉन टियर और टू टियर की स्टी आप देखी सकते हैं जानरल इंटेलिजेंट रिजिनिंग है उसके बाद अर्थमेटिक न्यूमेरिकल अबडिटी है हिंदी लेंग्वेज एंड कंप्रेंशन है इंग्लिडिस लेंग्वेज एंड कंप्रेंशन है ठीक है तो हिंदी इंग्लिस सब हैं यहाँ पे सब्सक्राइब आपको नागरिक होना चाहिए इंडिया का यह होना ही चाहिए उसके बाद आपको चलिए यहाँ पर दिखाते हैं सब्सक्राइब आपको तेरह साल का चूटी यहाँ पर मिलने वाला है उसके बाद जनरल इंस्ट्रक्शन दिया गया है जो कि खास नहीं है यहाँ पर आपको सिलेबस देख लेना है एंडियर फॉर्स अब देख सकते हैं एंडियर फाइफ यहाँ पोस्ट कोड यहाँ पर दिय पोस्ट के लिए यहाँ पर सेक्शन ए में कौन कौन सा एंसी क्यू आएगा कैसा आएगा यह सभी डीटेल यहाँ पर दिया गया है तो इसका पीडिएफ आपको हमारे टेलिग्राम चैनल से मिल जाएगा वहाँ से जाकर इस पीडिएफ को डाउनलूड कर लिए और आप कौ ठीक है तो यह सभी इंफार्मेशन आपको देना था सारे इंफार्मेशन मैंने आपको दे दिया यह इंफार्मेशन आपको helpful लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर दिजिए और चैनल पर पहली बार होंगी तो चैनल को सब्सक्राइब करिए कि आने वाली सभी आपको मिलती रहे तो आज के लिए वीडियो में इतना ही थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो गाइज